नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सनातन धर्म में। पूजा पाठ, भगवान के लिए चंदन, तिलक, अक्षत, फूल, फल आदि कोई नई बात नहीं है, लेकिन कई बार हम ऐसी दुविधा में फंस जाते हैं कि एक छोटी सी चूक हमें अत्यधिक भारी पड़ती है। हिंदू धर्म में पूजा पाठ, भगवान का आशीर्वाद, कर्म, इन सभी बातों का खास तौर पर ध्यान रखा जाता है। ऐसे में अक्सर लोग मंदिर में पूजा करने, आराधना करने आ जाते हैं। वहीं पूजा के दौरान कई बार पुजारी भगवान पर चढ़े हुए फूल उन्हें प्रसाद के तौर पर देते हैं। ऐसे में ये लोग इन्हें भगवान का आशीर्वाद समझकर घर तक ले भी आते हैं। लेकिन जब यह फूल या हार सूख जाते हैं तो लोगों को सबसे ज्यादा इस बात की परेशानी होती है कि अब वह इन सूखी पत्तियों का आखिर क्या करे। ऐसे में एक अनजाने में की गई गलती भी हमें दंड का पात्र बना देती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इनका गलत उपयोग या इन्हें कहीं भी गिरा देना हमें पाप का भागीदार बनाता है। शास्त्रों के अनुसार आपको भगवान के चरणों से मिले फूल या हार के सूख जाने के बाद कुछ ऐसे तरीकों का इस्तेमाल किया जा सकता है जिनका कोई नुकसान न हो, लेकिन इसके लिए कुछ बातों का खास तौर पर ख्याल रखना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार मंदिर से मिले फूलों को अक्सर सूखने के बाद फेंकते भी नहीं है। उन्हें हमेशा यह डर सताने लगता है कि कहीं उनके साथ कुछ बुरा न हो जाए। ऐसे में आप दो बातों का खास तौर पर ख्याल रखते हुए इन फूलों को संभाल कर रख सकते हैं। पहला, मंदिर से मिले फूलों को अपने घर की तिजोरी में या अलमारी में रख सकते हैं। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखें कि जहां अपने गहने रखे हैं वहां आप इन फूलों को रख सकते हैं। दरअसल यदि आप मंदिर से मिले फूलों को घर ले आए और वह सूख जाए तो इन सूखे हुए फूलों को अपने घर की तिजोरी में रखें। ऐसे में सूखे हुए फूलों के बिखरने का डर बहुत ज्यादा होता है। ऐसे में आप इन्हें किसी कपड़े, कागज या थैली में बांधकर भी रख सकते हैं। इसके अलावा कई बार दूर दराज में यात्रा या मंदिर के दर्शन के लिए गए हो और उस दौरान आपको मंदिर के पुजारी द्वारा प्रसाद में फूल या माला दी गई हो तो हमें यह परेशानी सताने लगती है कि आखिर इसका क्या करें। घर जाने तक यात्रा के दौरान उसके खराब होने का डर होता है, तो ऐसे में आप उस फूलों को सीधा हाथ की हथेली पर रखकर सूंघ सकते हैं। जी हाँ, माना जाता है कि सूंघने के बाद फूल में मौजूद सकारात्मक ऊर्जा आपके शरीर में चली जाती है। इसके बाद आप उस फूल को किसी पेड़ के नीचे या किसी नदी में बहा सकते हैं। इससे आप फूल के खराब होने की परेशानी से छुटकारा पा सकते हैं। मंदिर से मिले फूलों में मौजूद सकारात्मक ऊर्जा दोनों ही प्रकारों में आपको मिल जाती है। पहले में वह आपके घर में तिजोरी के साथ आपके साथ रहती है, तो वह दूसरी क्रिया आपने उसे सूंघ कर उसकी सकारात्मक ऊर्जा को अपने शरीर में धारण कर लिया होता है। इस तरह आप मंदिर से मिले फूलों को संभाल कर भी रख सकते हैं। इसके अलावा यदि आप इन फूलों को नहीं संभाल पा रहे हो तो इसे किसी बहती शुद्ध जलधारा में भी प्रवाहित कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी वो बातें। वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।